नवीन जी जय जय गन्नाप माने निया प्रधान मंत्री जी मेरे नमस्कार बताईए किस प्रकार के योजना का आपको लाब हुआ क्या कहना चाहेंगे आप मुझे पांच किस्तों में दस हजार के प्येम किसान सहाथा प्राप्त हुआ है मैंने इस धन को खाद बेज किट ना सक खरीद के लिए उप्योब किया है एकार कि यानि खेती और पसुपालन के लिए धन का उप्योब करने की योजना बना रहा हुआ अच्छा भारत सरकार एक किसान क्रेडिट कार देती है वो आपको मलूम है क्या यह आपको किसान क्रेडिट कार मिला है मिला है अच्छा दूसका क्या करता है मुझे 12 मार्च 2019 को क्रेडिट कार मिला है मैंने 4% के ब्याजदार से बेंग से 37,000 का रून लिया है पहले तो 20% के ब्याजदार से साहुकार से कर्जा लेना पड़ता था अब 4% के हिसा ब्याजदार से मेरे को रून मिल रहा है और मैं इस धन को ब्याज धन को बीच, खाद, केटना सक के लिए केशिसी का उप्योग किया है केशिसी और प्येम किसान की योजना के लाब से मेरे जीवन स्तर में सुधार हुआ है इसलिए आपको प्रधान मंत्री जी मेरे नमस्कार नभीन जी आपके पास कितनी जमीन है और आपको ये जो किसान क्रेडिक कार केशिसी की सुविदा जो आपको मिली है तो अब आप ये खर्च कहां से करते हैं पहले क्या करते थे पहले कैसा करते थे मेरे पास एक एकर चालेज डिसमील जमीन है अच्छा इतना छोटी जमीन है उसमें धान का फसल उगा रहा हूं मुझे अन्य फसल करने के भी सोख है तो कुछ शुरू किया है अभी तो कुछ किया नहीं हूं नए करना चाहिए अच्छा विचार आपको आया है क्योंकि हमने इस प्रकार से हिम्मत के साथ नए चीज़े करना चाहिए देखे नभी जी अट्रल जी की सरकार ने किसानों को बैंकों से सस्ते रिण की योजना शुरू की थी और आज उनका जन्मदीन है अब इसको आप जैसे उड़ी सामें दूर सुदूर बैठे किसानों तक ये मिशन मोड पर काम करने के कानद पहुंचा है और जैसा आपने कहा ब्याज में रहात हो गई है आपको किसी बहुत बड़े ब्याज उसे पैसा नहीं लेना पड़ रहा है अब आप नई नई फसल की तरफ जाना चाहते हैं यही सारी बाते हैं जो छोटे छोटे किसानों को मदद हो इसलिए सरकार काम कर रही है और मेरा आ आप work छोटे-छोटे किसानों को समझाए कि एक एक कि सी सी कार नहीं मिला है तो प्राप्त कर लें के सीवाग करते बेंक एसे पैसे लें मा?!?! ज्यादा ब्याद से पैसे न लें, अपने बच्चों के लिए ज्यादा खर्चा करें, अपने खेती के लिए ज्यादा खर्चा करें, ये जरूर सब को बताईए, करेंगे न बिंजी, पक्का करेंगे, जै पक्का करेंगे, चलिए जै जगरनाथ आपको,